आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पोहा के कटलेट की रेसिपी। तो सबसे पहले पोहा में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे हल्का सा गीला कर लेंगे जिससे ये सॉफ्ट हो जाएगा। अगर आप थोड़ा मोटा पोहा लेते हैं तो उसे दो तीन बार पानी से धोकर छानकर पाँच मिनट के लिए रख दीजिए तो वो सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए ग्रेट किए हुए आलू, महीन कटी हुई शिमला मिर्च और गाजर, एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, तीन चार हरी मिर्चें और धनिया के पत्ते कटे हुए। इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच डालेंगे मिक्स्ड हर्ब्स या पिज़्ज़ा सीजनिंग और आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला। पिज़्ज़ा सीजनिंग डालना ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, ना डालना चाहें तो ना डालें। इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। अब इसमें हम छोटा सा पोर्शन लेंगे और अपने मनपसंद के शेप हम कटलेट्स को देंगे। तो हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे तो जिससे कि शेप देना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो मैंने इस तरह से सारे कटलेट्स को शेप दे दिया है। तो देखिए इस तरह से हमें बनाने हैं। आप जो भी चाहें राउंड शेप, रेक्टेंगल या जैसा भी आप शेप देना चाहें आप दे सकते हैं। देखिए ये सारे कटलेट्स हमारे तैयार हो चुके हैं। अब एक कटोरी में एक चम्मच मैदा और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डालकर उसका घोल बनाएंगे। उसमें एक पिंच नमक भी डाल देंगे। उसके बाद हम कटलेट्स को उसमें डिप करेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। ब्रेड क्रम्स के लिए मैंने तीन चार स्लाइस ब्रेड को मिक्सी में पीस कर तैयार कर लिया है और हमारे ये फ्रेश ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार हो चुके हैं। इसी तरह से हम सारे कटलेट्स को मैदे और कॉर्नफ्लोर के घोल में डिप करेंगे और उसके बाद उस पर हम ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद हाथों से थोड़ा सा दबा देंगे जिससे ब्रेड क्रम्स अच्छे से इसमें चिपक जाएंगे और जब हम इसे तेल में फ्राई करेंगे तो हमारे ब्रेड क्रम्स बाहर नहीं निकलेंगे। तो देखिए सारे हमारे कटलेट्स फ्राई होने के लिए तैयार हो चुके हैं। अब हम पैन में तेल गरम करेंगे। आप चाहें तो इन्हें शैलो फ्राई कर सकते हैं और आप चाहें तो आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो इन्हें मीडियम हीट पर शैलो फ्राई करेंगे और जब ये एक तरफ से गोल्डन कलर के हो जाएंगे तब हम इन्हें किसी फोक की हेल्प से पलट देंगे और इन्हें बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक और बहुत अच्छा क्रिस्प आने तक फ्राई करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब ये गोल्डन कलर के हो चुके हैं। अब हम इन्हें थोड़ा सा और क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे।
तो देखिए, ये हमारे बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी कटलेट्स बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और ये सर्व करने के लिए तैयार हैं। तो देखिए, आप इन्हें सर्व कर सकते हैं हरी चटनी के साथ या आप इन्हें सर्व कर सकते हैं सॉस के साथ और गर्मा-गर्म चाय के साथ। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए।